Hi everyone, a very good evening to all of you guys. So students, अपनी JKSSB Junior Assistant की सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए कल हम लोगों ने आपका पढ़ा था Time Speed and Distance का बेसिक कॉन्सेप्ट, जिसमें मैंने आपको कन्वर्जेंस और छोटे-छोटे जो उसके फार्मूलाज थे वो सारे क्लियर किए थे। आज उसी को हम लोग कंटिन्यू करेंगे, उसके और एस्पेक्ट्स को समझेंगे कि किस तरह के क्वेश्चन जो है वो JKSSB के एग्जाम में पूछे जाते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल पे आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेक श्योर आप रेड कलर का जो सब्सक्राइब का बटन आता है वीडियो के नीचे उसको ज़रूर प्रेस कर लें। साथ के साथ एक बेल आइकन दबा लेना, वहाँ पे आता है जो, ताकि आने वाली वीडियोस की टाइमली आपको नोटिफिकेशन आ सके। और PDF के लिए जो भी बच्चे कहते हैं वो हमारा Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लें। TRIPLE S के नाम से अगर आप सर्च करोगे तो आपको वहाँ पे वो दिख जाएगा Telegram ऐप के ऊपर। सो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहले यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट हम लोग सीखेंगे वो है हमारा स्पीड का। मैंने आपको कल बताया था स्पीड is equal to होती है Distance अपॉन टाइम। उसके साथ साथ यूनिट्स का आप लोगों ने ध्यान रखना होता है, या तो kilometre hour, kilometre per hour, ये तीन का सेट होना चाहिए, या मीटर सेकंड, मीटर पर सेकंड का। तो ये आपका मैंने रिवाइज करा दिया। यूनिट होते हैं Distance, ये टाइम के, और इसके कॉरेस्पॉन्डिंग ये आपकी क्या होती है, स्पीड। ठीक है, तो ये एक छोटा सा क्वेश्चन मैंने एक रखा है आपका ताकि रिवीजन हो जाए लास्ट टॉपिक की। तो क्वेश्चन आपसे डिमांड कर रहा है यहाँ पे, a car covers a distance of 690 kilometre in 30 hours. तो आपने सबसे पहले ध्यान यही देना होता है क्या यूनिट्स मेरे ठीक हैं। किलोमीटर पर आवर में आपके क्या दिए गई हैं, ऑप्शंस दिए गए हैं किसके, स्पीड के, और Distance आपका किलोमीटर में है, टाइम आपका आवर्स में है, तो सब कुछ ठीक है। बस आपको क्या करना है, स्पीड निकालनी है। तो स्पीड का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, Distance अपॉन टाइम। तो स्पीड की Distance कितना दिया है 690, टाइम दिया है 30। कोई कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि चीज़ें पहले ही ऑटोमेटिकली सेट हैं। 0 से 0 काट सकते हैं, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो आपका आंसर क्या बनेगा, 23 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, ये इजी क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसलिए मैंने रखा है ताकि आपकी एक हैबिट यहाँ से डेवलप हो जाए कि आप लोग यूनिट्स को अच्छे से देख लें। ठीक है, ओके, सो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, फिर कॉन्सेप्ट सीखेंगे यहाँ पे। यस, सो स्टूडेंट्स, अब आपको मैं यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट सिखाने वाला हूँ, ये क्वेश्चन जो है JKSSB में 2017 में पूछा गया है। क्लियर? यहाँ पे आपने दो चीजें समझनी है। पहला पॉइंट आप लोगों ने ये समझना है, जब भी दो चीजें, जब भी दो चीजें एक साथ ट्रेवल करती हैं, दो चीजें एक साथ क्या करती हैं, ट्रेवल करती हैं। और दूसरा केस, जब कोई भी चीज किसी को क्रॉस करती है, कोई भी चीज़ किसी को क्या करती है, क्रॉस करती है। इसकी एग्जाम्पल समझाऊंगा। जब दो चीज़ें एक साथ ट्रैवल करती हैं तो आपको वहाँ पे स्पीड देखनी होती है। स्पीड आपकी नेट स्पीड वहाँ पे हमें कैलकुलेट करनी पड़ती है। सेकंड, जब कोई चीज़ एक दूसरे को क्रॉस करती है तो हमें वहाँ पे Distance का कॉन्सेप्ट सीखना पड़ता है। तो बड़े आराम तरीके से, आसानी से मैं आपको ये समझाऊंगा, समझिए। मान लो एक ट्रेन है, वो इस तरफ से आ रही है, ठीक है। सेकंड ट्रेन जो है वो अपोजिट साइड से आ रही है, ठीक है, इस तरफ से। तो आपने ध्यान रखना है, जब कभी दो चीज़ें आमने सामने से, या फिर इसको हम लोग बोलते हैं अपोजिट साइड, अपोजिट साइड से आएंगी तो उनकी जो नेट स्पीड होती है, मान लो ये किस स्पीड से आ रही है, पाँच की स्पीड से, और ये आ रही है छः की स्पीड से। तो जब अपोजिट साइड से आएंगी तो देखो आपने खुद नोट किया होगा, जब आमने सामने से गाड़ियां निकलती हैं तो वो बड़ी फास्ट जाती हुई दिखती हैं, ठीक है। एज कंपैरेटिवली अगर दोनों सेम में जा रही हों तो टाइम हमें थोड़ा सा ज़्यादा लगता है उसको क्रॉस करने में। तो आपने याद रखना है, जब कभी भी दो चीज़ें अपोजिट डायरेक्शन से आ रही हों तो जो आपकी नेट स्पीड होती है वो ऐड हो जाती है। तो इस कॉन्सेप्ट में पाँच किसकी है, छः किसकी, तो दोनों ऐड हो जाएंगी और आपने वहां पे स्पीड कितने यूनिट लेनी है, ऐड करके लेनी है ग्यारह यूनिट। क्लियर है? जब आमने सामने से दो चीजें आती हैं। अगर सेम डायरेक्शन होगी, इसका सेकंड केस, इसको आप लोग अपने हिसाब से नोट करेंगे। अगर सेम डायरेक्शन में चीजें मूव हो रही हो, दोनों की दोनों चीजें, तो आपका स्पीड जो है वो कम हो जाती है, नेट स्पीड। तो आपने वहां पे टोटल स्पीड कैसे लेनी है, जो बड़ी वाली वैल्यू होगी उसमें से छोटी वाली वैल्यू को माइनस करना है। इसी केस में अगर एक और गाड़ी यहां से इस तरफ आ रही होती छह की स्पीड से, तो हम लोगों की नेट स्पीड कितनी बन जाती, छह में से पांच गया, एक की स्पीड बन जाती। क्लियर? तो ये है आपका कॉन्सेप्ट जब एक चीज दूसरे को क्रॉस करती है। क्वेश्चन की हेल्प से हम लोग और क्लियर करेंगे इसको, बट उससे पहले एक और चीज सीखेंगे कि जब कभी कोई भी चीज है, जो मान लो कोई ट्रेन है, वो किसी चीज को क्या करती है, क्रॉस क्रॉस करती है, तो हमें टोटल Distance वहां पे कैसे फाइंड करना है, ये दो तीन केसेस होते हैं, ये आप लोगों ने समझ लेने हैं, ठीक है। सबसे मोटे-मोटे तौर पर जब भी कोई ट्रेन किसी भी चीज को क्रॉस करती है तो टोटल Distance जो हम लोग लेते हैं, दोनों की लेंथ को ऐड किया जाता है, दोनों की लेंथ को क्या किया जाता है, ऐड किया जाता है। ऐसे हम लोग फाइंड करते हैं टोटल Distance. एग्जाम्पल के तौर पे अगर ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है तो हमारा जो टोटल Distance होगा वहां पे वो ट्रेन की लेंथ प्लस आपकी प्लेटफॉर्म की लेंथ, वो हमारा वहाँ पे क्या बनता है, टोटल Distance बनता है। सिमिलरली ट्रेन किसी दूसरी ट्रेन को क्रॉस कर रही है तो आपका टोटल Distance क्या बनेगा, दोनों ट्रेन की लेंथ। इसको ध्यान से सुनना और ध्यान से लिख लेना इसको। बट कुछ केसेस में वो किसी पोल को क्रॉस करेगी, किसी टेलीग्राफ को क्रॉस करेगी, किसी मैन को क्रॉस करेगी, ठीक है। तो इस केस में होना तो यही चाहिए कि ट्रेन की लेंथ और मैन या पोल या टेलीग्राफ की लेंथ को ऐड करना चाहिए, बट इन तीनों की जो लेंथ है ट्रेन के कंपैरिजन में बिल्कुल जीरो के बराबर होती है। तो उस टाइम हम लोग क्या करते हैं, इनकी लेंथ को जीरो जीरो मान लेते हैं। तो कहने का मतलब वहाँ पे Distance सिर्फ क्या बन जाएगा आपका, टोटल जो है ट्रेन की लेंथ, ठीक है। जिसको समझ आ गई वो लिख देगा कमेंट बॉक्स में यस सर, जिसको नहीं आई वो इस वीडियो को रिवाइंड करके देखेगा, दो तीन बार इसी चीज को सुनेगा और क्वेश्चन की हेल्प से हमें और चीजें क्लियर होती जाएँगी, ठीक है। तो ये आज का कॉन्सेप्ट था। अभी देखेंगे क्वेश्चन को। क्वेश्चन क्या आ रहा है, a man covered a distance of 12 kilometre in 90 minute by bicycle. तो बाईसाइकिल से उसने 12 किलोमीटर कवर किया 90 मिनट में। How much a distance, how much distance will he cover in 3 hours if he rides the cycle at uniform speed. तो दो केसेस हैं। पहले एक पर्सन है, उसने 12 किलोमीटर कवर किया है 90 मिनट्स में। तो कह रहा है अगर इतनी ही स्पीड से वो मूव करता है तो बताओ 3 घंटे में वो कितना Distance कवर करेगा, ठीक है। तो हमें पहले इसकी स्पीड पता होनी चाहिए। स्पीड किसके बराबर होती है, distance upon time, clear. But मैंने क्या बोला है, जब भी सॉल्व करो तो यूनिट देखो, किलोमीटर के साथ कौन से यूनिट लेने पड़ते हैं हमें, हमें लेने पड़ते हैं आवर्स। तो एक 90 मिनट को अगर मुझे आवर्स में कन्वर्ट करना है तो मैं कैसे कर सकता हूं, इसको डिवाइड कर दूँगा 60 से, क्लियर। तो यहाँ से स्पीड की वैल्यू निकल सकती है बारह बटे नब्बे, डिवाइड वाला 60 चला जाएगा आपका ऊपर, जीरो से जीरो काट दिया, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, फोर, फोर टू ज़ा एट। तो इसकी स्पीड कितनी निकल के आ गई आपकी, 8 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। ये कैसे किया, एक आवर में आपके कितने मिनट होते हैं, 60। तो अगर उल्टा निकालना हो एक मिनट में कितने आवर्स होंगे तो होते हैं एक बटे साठ। दैट्स वाई मैंने क्या कर दिया इसको 60 से डिवाइड। अभी ये हमारी क्या निकल के आ गई, स्पीड। अब वो कह रहा है कितना Distance कवर करेगी अगर 3 घंटे इसी स्पीड से चलेगा, चलेगा तो। तो अब क्या निकालना है, Distance किसके बराबर होता है, स्पीड मल्टीप्लाई बाय टाइम। तो स्पीड 8 किलोमीटर पर आवर में है, कोई दिक्कत नहीं, टाइम आवर्स में है, कोई दिक्कत नहीं है, सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर बन जाएगा 24 kilometre. Clear. So this is the right way to find this type of questions. आ गई समझ तो लिख दो कमेंट बॉक्स में यस सर। तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर।
So next question is saying a person riding a bike crosses a bridge. अब देखो वही केस बन रहा है, एक पर्सन है वो बाइक को चला रहा है और एक ब्रिज को क्रॉस कर रहा है, कितनी स्पीड से? 54 किलोमीटर पर आवर। तो सबसे पहले यहाँ पे distance, then speed and then time की हम लोग बात करेंगे। क्लियर? अच्छा, तो distance में क्या है, एक पर्सन है किसी ब्रिज को क्रॉस कर रहा है। मैंने क्या कहा, जब भी कोई चीज दूसरी को क्रॉस करती है तो टोटल distance दोनों की लेंथ बनती है, बट एक पर्सन की लेंथ हमेशा हम लोग क्या कंसीडर करते हैं, जीरो। That's why जो भी हमारा लेंथ बनेगी या distance बनेगा वो क्या बनेगा, ब्रिज की लेंथ, बस, और कोई चीज तो इसमें कंसीडर नहीं होगी। क्लियर? अच्छा, अब क्या रहा है, स्पीड जो है वो कितनी है, 54 किलोमीटर पर आवर। एक चीज की स्पीड पता है, ब्रिज है, ब्रिज मूव नहीं कर रहा तो स्पीड हमारी टोटल क्या रहेगी, यही रहेगी। ठीक है। Then what is the length of the bridge if he takes 4 minute to cross the bridge. अगर वो 4 मिनट लेता है तो टाइम आपको मिनट में दिया गया है। ठीक है। अब देखो आंसर आपका किसमें है, मीटर्स में। आंसर किसमें है, मीटर्स में। तो ये हमें क्या करना पड़ेगा, हर एक चीज को मीटर और उसके कॉरेस्पॉन्डिंग क्या होता है, सेकंड्स में लेके जाना पड़ेगा। तो मतलब पहले स्पीड को कन्वर्ट करना पड़ेगा। करते कैसे हैं, पांच बटा अट्ठारह से मल्टीप्लाई करते हैं, बात खत्म। मिनट है, मिनट को सेकंड्स में कैसे करते हैं, 60 से मल्टीप्लाई करते हैं। पूछा क्या गया है आपसे, लेंथ ऑफ the bridge यानी कि distance. तो distance किसके बराबर होता है, स्पीड मल्टीप्लाई बाय टाइम। तो स्पीड है हमारी 54 इंटू फाइव बाई एटीन और टाइम है 4 मल्टीप्लाई बाय 60। करने को यहां से कैलकुलेशन हो सकती थी, बट हमें कैलकुलेशन थोड़ी कम रहे इसलिए मैंने इस तरह से ये फॉरवर्ड किया है। ठीक है, तो 18 का टेबल 18 तेया चौवन कर लो, इसको मल्टीप्लाई, आंसर आपका निकल के आ जाएगा। ठीक है, पांच तिया पंद्रह, पंद्रह चौक साठ, साठ को साठ से करेंगे तो 3600। सो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर बनेगा। स्टूडेंट्स, स्टार्टिंग में हो सकता है थोड़ा सा कॉन्सेप्ट कम समझ आए, बट धीरे धीरे क्वेश्चन के साथ साथ आपको ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ठीक है, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। यस, सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, a train 600 metre long crosses a pole in 12 seconds. तो ट्रेन किसको क्रॉस कर रही है, पोल, और मैंने अभी बताया पोल की लेंथ कितनी लेनी है हमेशा, जीरो। तो इसका मतलब जो भी distance बनेगा वो मेरा क्या बनेगा, length of train. Students, starting में आपको ये चीजें लिखने की जरूरत है, बट जैसे ही आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी फिर आप सीधे इनको नहीं लिखोगे, सीधा आपकी चीजें दिमाग में स्ट्राइक करेंगी, तो आप सेकंड्स में क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे। यस, तो उसके साथ टाइम दिया है आपको 12 सेकंड का।
और स्पीड आपसे पूछी गई है ट्रेन की किलोमीटर पर आवर में, तो यहाँ से थोड़ी सी फिरकी दे गया है वो। Distance कितना है 600 मीटर। तो हमें पता है स्पीड किसके बराबर होती है, Distance अपॉन टाइम। तो Distance है 600 और टाइम है 12। बट हमसे क्या पूछा गया है, ये जो आंसर आएगा ये आएगा ना मीटर पर सेकंड में, हमसे किलोमीटर पर आवर में पूछा गया है। तो उसको करने के लिए हम करते क्या हैं, हम उसको मल्टीप्लाई करते हैं अट्ठारह बटा पाँच से, ठीक है। तो बारह कम बारह, बारह पंजे साठ, ये बनेगा फिफ्टी, पाँच से काटा ये कट गया दस से, तो आपकी स्पीड कितनी आ गई 180 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। कन्वर्ट कैसे हो गई मीटर पर सेकंड से, हमने इसको मल्टीप्लाई कर दिया अट्ठारह बटा पाँच से, क्योंकि मैंने कल बताया था whenever you need to convert metre per second into kilometre per hour then you need to multiply that number by 18 by 5 and vice versa. अगर किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में जाना है तो पाँच बटा अट्ठारह से मल्टीप्लाई करना है। और कैसे करते हैं मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था, जिन्होंने वो लेक्चर नहीं देखा है it's a request कि जरूर आप इस पूरी सीरीज को फॉलो करिए, और मैं गारंटी लेता हूं 20 में से 19 प्लस 19 या 20 नंबर आपके आराम से आ जाएंगे इस सेक्शन में, जो कि काफी जरूरी भी है इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए। क्लियर, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। So next question is a train 130 metre long passes a bridge. अब यहां पे देखो, अब Distance आपको अच्छे से फाइंड यहां पे करना पड़ेगा। Distance क्यों? क्योंकि ट्रेन किसी ब्रिज को क्रॉस कर रही है, तो टोटल Distance में दोनों चीजों की लेंथ ऐड होगी। तो ट्रेन की लेंथ तो पता है 130, और प्लस में क्या आएगी आपकी ब्रिज की, ब्रिज की हम मान लेते हैं एक्स, ठीक है। और उसके साथ साथ स्पीड, स्पीड कितनी बनेगी, ट्रेन की स्पीड दे रखी है 90 और ब्रिज तो मूव नहीं कर रहा, तो 90 किलोमीटर पर आवर, ये किलोमीटर में है ये मीटर में है, ठीक है। और टाइम कितना दे रखा है 20 सेकेंड्स, तो टाइम कितना आ गया 20 सेकेंड्स। स्टूडेंट्स इस टॉपिक की खास बात यही है कि इसके कॉन्सेप्ट आगे पीछे जाते हैं, बट इसमें फॉर्मूला जो है वो बेसिक एक ही है, speed is equal to distance upon time. Clear? Yes. So अब देखो आपसे क्या पूछा गया है, लेंथ ऑफ द ब्रिज। तो कुछ मत करो, सीधा फॉर्मूला लगा दो, distance is equal to speed multiply by time. Distance है 130 plus x equal to, but ध्यान क्या देना था, ये किलोमीटर पर आवर में है, ये सेकंड्स में है, ये मीटर में है। तो मैंने क्या बताया था, हमेशा आपने कोशिश करनी है कि स्पीड को कन्वर्ट करें, तो कर सकते हैं मीटर पर सेकंड में पाँच बटा अट्ठारह से मल्टीप्लाई करके, तो अठारह कम अठारह, अठारह पाँच नब्बे से कटेगा, ठीक है। तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, स्पीड कितनी बनेगी ट्वेंटी फाइव, तो ये बन गया पच्चीस, टाइम कितना है बीस का। बस यहां से कैलकुलेशन कर लो, एक तीस इधर जाएगा, एक तीस इधर आ गया, तो x की वैल्यू आपके पास क्या निकल के आ जाएगी, 370, और किस में आएगी, मीटर में। क्लियर? सी छोटी सी कैलकुलेशन और छोटा सा कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट क्या था, ट्रेन ब्रिज को क्रॉस कर रही थी तो दोनों की जो लेंथ होगी उनको ऐड करके आपका टोटल डिस्टेंस आएगा। स्पीड आपको यूनिट किलोमीटर पर आवर में दिए गए थे, उसको मीटर पर सेकंड में ले आए और आपने सीधा कैलकुलेशन करी, आंसर आपके पास निकल के आ गया option number B, that is 370 metre. Clear? Move करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Yes, so next question is saying a train 250 metre long crosses a platform of equal length. ये वर्ड यहाँ पे थोड़ा सा ट्रिकी है, दोनों की लेंथ क्या है, बराबर, तो अगर ये 250 है तो ब्रिज प्लेटफॉर्म भी कितना होगा, 250, तो टोटल डिस्टेंस कितना बन गया, दोनों को ऐड किया 250, 250 यानी कि 500, और टाइम दिया गया है 50 सेकंड्स, तो टाइम दिया गया है 50 सेकंड्स। पूछा क्या गया है आपसे, स्पीड ऑफ द ट्रेन, तो ट्रेन की स्पीड यानी कि speed is equal to distance upon time, distance बन गया 500, टाइम कितना बन गया 50 सेकेंड्स। आसान क्वेश्चन, आंसर आ गया आपका 10 मीटर पर सेकेंड्स। तो 10 मीटर पर सेकेंड क्या है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आई होप आपको एटलीस्ट इतनी चीजें अब क्लियर हो गई होंगी कि किस तरह से हम लोग इसको अप्लाई करते हैं, और जब कोई ट्रेन या कोई ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट को क्रॉस करता है तो टोटल डिस्टेंस क्या लेना होता है, टाइम कैसे लेते हैं, स्पेशली स्पीड कैसे लेते हैं। ठीक है, सो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Yes, so next question is saying a person walking at a rate of 10 kilometre per hour crosses a bridge in 9 minutes. What's the length of the bridge? तो पर्सन है, पर्सन की लेंथ 0, तो डिस्टेंस आपका क्या बनेगा, जो भी ब्रिज की लेंथ होगी, जो भी क्या होगी ब्रिज की लेंथ, तो मान लेते हैं ब्रिज की लेंथ क्या है x। स्पीड आपको दे रखी है 10 किलोमीटर पर आवर और यही स्पीड होगी, क्यों? क्योंकि दूसरा ऑब्जेक्ट मूविंग नहीं है। तो मिनट में दे रखी है और आंसर के यूनिट देख के लगता है ये मीटर में होने चाहिए, ठीक है, मीटर में रख लेना इसको। यस, सो अब देखो टाइम इन मिनट्स में है तो टाइम ले लिया मैंने 9 मिनट्स। तो अब एडवाइजेबल क्या है, स्पीड को भी कन्वर्ट किया जाए पाँच बट्टा अट्ठारह के हिसाब से और टाइम को कन्वर्ट किया जाए सेकंड्स में, तो इंटू सिक्सटी कर दिया। तो distance is equal to speed multiply by time. Speed क्या है 10 इंटू पाँच बट्टे अट्ठारह इंटू टाइम कितना है नाइन इंटू सिक्सटी। नौ एकम नौ, नौ दूने अट्ठारह से कटेगा, दो से ये काटा, ये कटा पाँच से, ठीक है। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को सिक्स से करते हैं तो बनता है वन फिफ्टी, एक एक्स्ट्रा जीरो है तो बनेगा पंद्रह सौ मीटर। सो अब आपका भी जो टोन है, जो रिदम है मेरे साथ साथ इंक्रीज हो रही होगी, ये मुझे पूरी पूरी उम्मीद है क्वेश्चंस को सॉल्व करने की। क्लियर? मूव करते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर।
यस, सो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रिपीट हो गया क्वेश्चन आई थिंक, तो ये क्वेश्चन आप फिर से सॉल्व करेंगे अपने अपने हिसाब से, ठीक है। यस, सो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये जो छोटे-छोटे लेक्चर्स मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, मैं कोशिश कर रहा हूँ आप इनको बार-बार रिवाइज करिए। एक बच्चा एक लेक्चर को अगर 3 बार देखता है ना कंप्लीट इंटरेस्ट के साथ, हेडफोन लगा के या फिर शांत माहौल में, तो उसके कॉन्सेप्ट इतने अच्छे हो जाएंगे। और इसी चीज़ को हम लोग आने वाले टाइम में यहीं से ग्रो करने वाले हैं। मतलब जैसे जो बच्चे ये पेपर दे रहे हैं वो सारे बच्चे क्या होंगे, ग्रेजुएट्स। तो मतलब अगर इन फ्यूचर जेके बैंक की या कोई भी बैंकिंग की नोटिफिकेशन आती है तो हम इन्हीं बच्चों को ये बेसिक लेवल से हाई लेवल पहले ही पढ़ा के रख देंगे। तो जो बच्चे और भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें ये टॉपिक पूछे जाते हैं, तो आप पक्का उनके साथ इस चीज़ को शेयर करिएगा। बाकी प्रैक्टिस के लिए आप लोगों के लिए एडवाइसेबल हमारी तरफ से हमेशा ये रहता है कि आप ऑली बोर्ड के स्टैंडर्ड के इंटर जो नेशनल लेवल के एक कंपनी है इसके एग्जाम से प्रैक्टिस करिए। इसके आपके जल्दी ही जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे आपके जूनियर असिस्टेंट के एग्जाम्स। क्लियर? सो PDF के लिए Telegram चैनल हमारा जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। Thank you so much guys, God bless you all. मिलते हैं कि नेक्स्ट लेक्चर में, और नेक्स्ट लेक्चर में हम आप लोगों के लिए Number Series के टॉप 25 क्वेश्चंस, टॉप 25 क्वेश्चंस आपके लिए मैं लेके आ रहा हूं। So thank you.